पूर्मुक्य मंत्रे प्रोफेसर प्रेम कुमार धुमल के जनम दिवस्त पर हमित्पर में बाजबा कारेकरताओं में जोश देखने को मिला कॉपिट प्रोटोकॉल के चलते इस पार जनम दिवस पर बड़े आयोजन की मनाही के चलते पुल्मुक्य मंत्री के निवास्तान पर कोई कारेकरम आयोजन नहीं किया गया लेकिन हर साल लगने बाला रग्दान शिबिर गांधी जौंक पर लगाया गया भाजी उमोब एम के भारतवाज संस्था के सियक तद्वा बदान में रग्दान शिबिर का आयोजन किया गया रग्दान शिबिर में युबाओं ने बड़ शड़ कर भाग लिया इस मौके पर जिला भाजबा के अध्यक्ष पलदेब शर्मा जिला मीडिया परभारी परेने बाले युबाओं का आभार भी व्यक्त किया शर्मा ने कहा कि रगदान महादान है और रगदान की जरुरत आएं दिन लोगों को अस्पतालों में पढ़ती रहती है जिसमें युबाओं के दौरा किये रगदान से उन्हें मदद मिलेगी उन्हें कहा कि पूर मुके मंत्री के रूप में आज भी याद किया जाता है विशनेता पूरु में मुख्य मंत्री आदरिय प्रेकमा धूमल जी का आज जनम दिन है पूरे हिमाचल में पूरे गरम जोसी से मनाया जा रहा है उसी कड़ी में हमीप और गांधी चौक में भी हमारे जो एमके भारतवाच इनकी संस्ता और हमारे इवामोचल के साथी सब जूर कर ये दूमल जी के जनम दिन के उप्लक्स में रखदान कर रहे हैं ये बहुत पूर्ने का काम कर रहे हैं दूमल जी ने जहां हिमाचल की दस साल मुख्य मंत्री रहते हुए बहुत सेवा की है और उन्ह मुख्य मंत्री के कह जाए भर के लिए मादनिया प्रेंक माह दूमल जी ने भी माचल कर लिए कुछ नकुछ हर ampable कि लिए कि यह इनक nel bathroom किया है मैं एक संसा को इन बच्छों को जिने देने कूंधां कर दन्यवाद करता हूं किसा पूनिया काम ईनका एक व्लेट इटैसं कोई किसी का बड़ा प्रिसन होने हुआ खून चाहिए तो ये खून किसी की चानब चाने में काम आएगा इसलिए एमके भारतवाद इनकी टीम को और युवा मोचा के सब साथियों को मैं दोने हाथ जोड़कर धन्यवाद करता हूं और दूमल जी को जनम दिन की बहुत बहु प्रिस्कमा धन्यवाद धन्यवाद दूमल जी शेवा करतेये हैं धन्यवाद जिल्हा भासपा मीडिया प्रभारी अंकुर्चत चर्मा ने कहा कि पूर्भ मुके मंत्री ने हमेशा नीश्वार्थ भावसे लोगों की सेवा कि है और बे कहते हैं कि रासनीती स्टत्ध सुख भोगने का काम नहीं है उन्होंने कहा कि पूर्भमुक्य मंत्री के बताए गए मार्क पर चलने की आज हर भाषप कारेकरता को जुरूरत है उन्होंने कहा कि आने बारे इस मैं में पुल्ग मुक्य मंत्री प्रोफेसर प्रेम कुमार धुमल का मार्क दर्शन नेत्रतब आशरबाद जनता को मिलता रहे ऐसी कामना उन्होंने की है जाकरना चाहूंगा तो हमारे इस आधर्निय प्रेम कुमार धुमल जी का जनम 10 अप्रेल 1944 को गौश मीरपूर जिला हमीरपूर में हुआ था इनकी पारंबिक शिक्षा मिडल स्कूल बलवाड़ा में बगवाड़ा में हुई और मैट्रिक इन्होंने डिएवी स्कूल इन्होंने पंजाब विश्वदयाले जलंदर में परवक्ता के रूप में कार्य किया ततपशात दौबा कॉले जलंदर में चले गए नौकरी करते हुए ही इन्होंने ललबी भी की 1984 में इन्होंने संस्जी चुनावों में भाग लिया हालांकि इन चुनावों में उन्होंने सफलता नहीं मिली किन्तु 1999 में मैं वै विजय प्राप्त हुए उनको विजय मिली और उसके बाद लगातार 1999 में मैं फिर से हमीरपूर लोगसभा सीट से जीत कर आए 1996 की लोगसभा चुनावों में हालांकि वै शफल नहीं हो पाए लेकिन 1998 की विदानसभा चुनावों में वै वमसंग शेतर से जीत के प्रदेश के मुख्यमंत्री बने और धुमल जी ऐसे पहले भारती जनता पार्टी के नेता रहे जिन्होंने भारती जनता पार्टी के सरकार चलाई और उसके बाद एक बर दुबारा इन्होंने 2007 से लेके 2012 तक फिर से भारती जनता पार्टी की सफलतम सरकार परदेश को दी है भारती जनता पार्टी की सरकार ने जब जब परदेश में रही और आधरनी धुमल जी ने उसका नित्यत्तु किया तब तक में राशी स्तर पर भारती जनता पार्टी की केंदरी सरकार ने अपनाई है और उनको वरीद क्षेत्र पे पूरे भारत वर्ष में चलाया जा रहा है उनमें से प्रमुक योजनाए हैं जैसे आधरनी धुमल जी ने प्लास्टिक बैंकर स्वस्ता अभ्यान की सुरूत केंदर सरकार भी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अंदोलन को आगे बढ़ा रही है आधरनी धुमल जी ने माता श्रबरी कल्यान योजना शुरू की थी जिसमें गरीब महिलाओं को गैस का चूला दिया जाता था तो आज केंदर सरकार भी उज्जला योजना के तहत पू प्रध्मिक्ता देते हुए इनी तीन बिंदों पर अधारित रहते हुए राजनिती की सडक, सिक्षा और स्वास्ते क्षेत्रों में इन्हें अबूत पूर्व, सुधार और विकास हिमाचर प्रदेश में किया है शिक्षा के क्षेत्र में जहां उन्हें प्राथमिक विद्यालों में तीन भवन पक्के निर्मान करने की योजना चलाई तो बाद में केंदर स्थर पर वो योजना अपनाई गई शिक्षा के अबूत पूर्व, अपनाई योगदान इस प्रदेश की युवाओं को दिया है वो भी कई भूल जाने वाला नहीं है इससे पहले हमारे प्रदेश के हमारे भाई बेहन उच शिक्षा ग्रैंड करने है तू प्रदेश में जवा उपलवद नहीं थी उनको अन्य राजियों में जाके वे उच शिक्षा ग्रैंड करते थे तो दुमल जी ने उच शिक्षा ग्रेंड करने के लिए प्रदेश में के उच शिक्षा संस्थान खोले, जिससे आज हमारे भाई बहन, हमारे आने वाली अग्य की पेड़ी, हमारे युवा प्रदेश में उच शिक्षा ग्रेंड कर पा रहे हैं अभी जो हमारे आधरनी नेता है उनकी राजनीती के आत्रा लगातार चली हुई है धुमल जी को परदेश की जंता में इस तरह भी जाना जाता है कि वे परदेश के हर कोने हर कोने हर शेत्र हर गाउं के व्यक्तिकों व्यक्तिकत रूप से जानते हैं उसका नाम जानते हैं उस वाज है पहचान है उनकी बादचीत है अतार अप सक्रिय रहते हुए राजनिती अपनी यात्रा आगे बढ़ा रहे हैं उन्होंने फिर से कहा है कि राजनिती की रूप से भी बिलकु शक्रिय हैं आने वाला चुनाव लड़ेंगे हम सब ये प्रदेश की जनता उनके साथ भूगने का साधन नहीं है बलकि सेवा करने का साधन है समाज सेवा का साधन है इसी सूत्र को हम अपना लक्षे बना के आगे बढ़ेंगे सभी कारे करता और आने वाले समय में धुमल जी का मार्गर्शन धुमल जी का नेतित्व और धुमल जी का आशिरवाद हम सब पे बन पर्मपिता प्रमात्म से प्रात्ना के लंबी आयू उचे स्वास से और उनका अश्रिवाद हमें आगे परदान करते रहें और इस प्रदेश को उनका मार्ग दर्शन मिले उनका लेते तो उनका मिले धन्यवाद। दुमल जी कहते हैं राजनिती भारती जंता पार्टी की कारे करता के लिए सत्ता भोगने का साधन नहीं है बलकि सेवा करने का साधन है समाज सेवा का साधन है इसी सूत्र को हम अपना लक्षे बना के आगे बढ़ेंगे सभी कारे करता और आने वाले समय में दुमल जी का वाद हमें आगे प्रदान करते रहें और इस प्रदेश को उनका मार्गर्शन में ले उनका लेतितों में धन्यवाद